नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दोस्तों 1832 में ही धीरे धीरे शुरू हो गई थी और 1832 में अजमेर में एजीजी मुख्यालय बनाया गया था और प्रथम एजीजी है वो लोकेट को नियुक्त किया गया था। 1845 में एजीजी मुख्यालय आबू में बनाया गया, यानी अजमेर से आबू में बनाया गया। और उसके बाद अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय राजस्थान का एजीजी था जॉर्ज पैट्रिक। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान का एजीजी कौन था? तो जॉर्ज पैट्रिक था। और उसके बाद बात करते हैं तो अंग्रेजों के राजस्थान में छः सैनिक छावनियाँ थी। पहली थी नसीराबाद, दूसरी नीमच, देवली, एरिनपुरा जो पाली में है, उसके बाद ब्यावर और अगली जो थी वो थी खेरवाड़ा उदयपुर में। दोस्तों यहाँ पे ब्यावर और खेरवाड़ा है वो सैनिक छावनी में क्रांति नहीं हुई थी। यहाँ पे सैनिक छावनियाँ दो थी, ब्यावर और खेरवाड़ा। वहाँ में कोई भी किसी भी प्रकार की क्रांति नहीं हुई थी। तो अब सबसे पहले देखते हैं नसीराबाद में क्या हुआ था। तो नसीराबाद में क्या हुआ, 28 मई को क्या हुआ, पंद्रहवीं एन आई नेटिव इन्फेंट्री ने विद्रोह कर दिया। ध्यान रखना, 28 मई को पंद्रहवीं एन आई यानी नेटिव इन्फेंट्री ने विद्रोह किया था, जिसमें केवी केवेनी, न्यूबोरो और स्पोर्टी वुड इन तीनों अंग्रेज अफसरों को मार दिया गया। केवेनी, न्यूब्रो और उसके बाद स्पॉटिसवुड को मार दिया गया था। उसमें तीसवीं एन आई यानी तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री भी विद्रोह में शामिल हो गई तथा सारे विद्रोही दिल्ली चले गए। इन तीनों अफसरों को मार करके ये सारे के सारे विद्रोही है वो दिल्ली चले गए थे। उसके बाद में नीमच में, नीमच में क्या हो गया, नीमच में मोहम्मद अली बेग, मोहम्मद अली बेग नामक एक सैनिक ने कर्नल एबोट के सामने अंग्रेजों के प्रति वफादारी की प्रतिज्ञा लेने से मना कर दिया था। मोहम्मद अली बेग नाम का एक सिपाही था जिसने कर्नल एबोट के सामने अंग्रेजों के प्रति वफादारी की प्रतिज्ञा लेने से मना कर दिया था। उसके बाद तीन जून को हीरा सिंह ने नेतृत्व में, हीरा सिंह के नेतृत्व में क्रांति हो गई। उसके बाद शाहपुरा के राजा उम्मेद सिंह ने विद्रोहियों की मदद की और निम्बाहेड़ा में जनता ने विद्रोहियों का स्वागत किया। उसके बाद में क्या हुआ, उसके बाद में हुआ कि देवली छावनी, जो देवली की छावनी है उसके सैनिक उनके साथ मिल गए तथा सारे विद्रोही दिल्ली चले गए। और ये भी विद्रोही है सभी के सभी वो दिल्ली चले गए। नीमच छावनी से भागे चालीस अंग्रेजों ने डूंगला चित्तौड़गढ़ गांव में रुगाराम के पास शरण ली। यानी उसके बाद नीमच छावनी से भागे गए चालीस अंग्रेजों ने डूंगला गांव में रुगाराम के पास शरण ली थी। उसके बाद में क्या हुआ, मेवाड़, मेवाड़ में क्या हुआ, पीए, मेवाड़ का जो पीए था सौ वर्ष, इन्हें उदयपुर लेकर जाता है और उसके बाद महाराणा स्वरूप सिंह ने इनकी जग मंदिर महलों में रख, रखा था। मेवाड़ का जो पीए था सौ वर्ष, उसने उन्हें उदयपुर लेकर जाता है और उसके बाद वहाँ पर महाराणा स्वरूप सिंह ने इन्हें चालीस अंग्रेज़ों को जग मंदिर के महलों में रखा जाता है। उसके बाद एरिनपुरा। एरिनपुरा में क्या हुआ था? तो दोस्तों एरिनपुरा के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा। तो 1835 में जोधपुर जो लीजियन है उसका गठन किया गया, जिसका मुख्यालय एरिनपुरा था। जोधपुर लीजियन का गठन कब हुआ? तो 1835 में हुआ और उसका मुख्यालय एरिनपुरा था। उसके बाद पूर्वीय सैनिकों की टुकड़ी ने 21 अगस्त को अबू में क्रांति कर दी और यहाँ से विद्रोही एरिनपुरा आए तथा अपने बाकी साथियों को लेकर दिल्ली की तरफ़ बढ़े। यानी ये सारे के सारे विद्रोही यहाँ पे जो भी क्रांति करनी थी, विद्रोह करना था, वो करके दिल्ली की तरफ़ चले गए। उसके बाद में क्या हुआ? खेरवा गाँव है, उसमें आवा का सामंत कुशाल सिंह चंपावत इन्होंने में इनसे मिलता है, सॉरी, खेरवा गाँव में जो आवा का सामंत है कुशाल सिंह, वो इनसे मिलता है। अब है क्या होता है, बिठोड़ा का युद्ध होता है। बिठोड़ा का युद्ध होता है जिसमें हीथकोट, कुशाल राज सिंह भी जो जोधपुर के हैं और सामने होते हैं कुशाल सिंह चंपावत, और इसमें कुशाल सिंह चंपावत है वो जीत जाता है और जोधपुर का ओनाड सिंह पंवार इस युद्ध में लड़ते हुए मारा जाता है। उसके बाद बात करते हैं चेलावास के युद्ध की। तो चेलावास का युद्ध होता है 18 सितंबर को। जो बिठोड़ा का युद्ध होता है वो 8 सितंबर को होता है। उसके बाद चेलावास का युद्ध होता है 18 सितंबर को। उसमें एक तरफ तो है जॉर्ज पैट्रिक यानी एजीजी, और उसके बाद उसके साथ में मारवाड़ का पीए मैकमेसन, यानी जॉर्ज पैट्रिक और मैकमेसन मिलकर के कुशाल सिंह से, कुशाल सिंह चंपावत से लड़ते हैं और इसमें भी कुशाल सिंह है वो जीत जाता है और मैकमेसन को मार दिया जाता है। और इस युद्ध को काले गोरों का युद्ध कहा जाता है। ध्यान रखना, काले गोरों का युद्ध, चेलावास का युद्ध, चेलावास का युद्ध है वो काले गोरों का युद्ध कहलाता है। उसके बाद बात करते हैं आउवा का युद्ध। आउवा का युद्ध होता है बीस जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को। उसमें कर्नल होम्स तथा हंसराज जोशी जोधपुर के थे, वो कर्नल होम्स और हंसराज जोशी है वो आक्रमण करते हैं और कर्नल होम्स आवा में सुगाली माता की मूर्ति उठाकर ले गया था और इसे अजमेर के राजपूताना म्यूजियम में रखा गया और वर्तमान में ये मूर्ति पाली के बांगड़ म्यूजियम में है। और यहाँ पे क्या होता है, कुशाल सिंह ने अपने छोटे भाई पृथ्वी सिंह लांबिया को किला देकर मेवाड़ में सहायता के लिए चला जाता है। और मेवाड़ में सामंत, मेवाड़ के जो सामंत है जिन्होंने कुशाल सिंह को शरण दी थी, यानी मेवाड़ के सामंत है उन्होंने कुशाल सिंह को शरण दी थी। अब यहाँ पे क्या होता है, कुशाल सिंह का साथ देने वाले अन्य सामंत कौन कौन थे? जोधपुर के थे आसोप, जोधपुर आसोप के थे शिवनाथ सिंह, और नागौर अलणियावास और गुल्लर, अलणियावास के थे अजीत सिंह और गुल्लर के थे बिशन सिंह, इन्होंने इनको शरण दी थी। और विद्रोह में शिवनाथ सिंह के नेतृत्व में दिल्ली की तरफ जाने की भी प्रयास किया गया, लेकिन नारनौल हरियाणा के पास ब्रिगेडियर गेरार्ड से हार गए। ध्यान रखना, विद्रोहियों ने शिवनाथ सिंह के नेतृत्व में दिल्ली जाने का प्रयास किया, लेकिन नारनौल हरियाणा में वो हार गए थे। उसके बाद में क्या होता है, 1860 में क्या होता है? 1860 में नीमच में खुशहाल सिंह ने आत्म आत्मसमर्पण कर दिया और उसके बाद खुशहाल सिंह की जाँच के लिए टेलर कमीशन बनाया गया। तख्त सिंह, तख्त तख्त सिंह कौन है? तख्त सिंह है क्रांति के समय जोधपुर का राजा था। तख्त सिंह ध्यान रखना, क्रांति के समय जोधपुर का राजा था। और उसके बाद कांजी कौन है? तो कांजी है बिठोड़ा का संबंध, जिसकी खुशहाल सिंह ने हत्या कर दी। अब है कोटा में जन विद्रोह। कोटा में जन विद्रोह कैसे हुआ? तो 15 अक्टूबर को जयदयाल व मेहराब खान, ध्यान रखना 15 अक्टूबर को जयदयाल व मेहराब खान रिसालदार के नेतृत्व में क्रांति हुई थी और उस समय पीए बर्टन को मार दिया गया था। कोटा का जो पीए था बर्टन, उसको मार दिया गया था। और उसके बाद में राजा राम सिंह सेकंड है, उसको नज़रबंद कर दिया गया। उसके बाद में क्या होता है, मथुरा देश का मंदिर है, उसका महंत है कन्हैया लाल गोस्वामी, वो क्या करता है, राजा के बीच और विद्रोहियों के बीच में समझौता करवाता है। उसके बाद में क्या होता है, राजा राम सिंह सेकंड है, उसने बर्टन की हत्या तो की, लेकिन ज़िम्मेदारी वाले कागज़ पर हस्ताक्षर करवाए, यानी कि राजा राम सिंह ने बर्टन की हत्या की ज़िम्मेदारी के कागज़ पर हस्ताक्षर करवाए। और करौली के राजा मदन पाल ने राम सिंह सेकंड को विद्रोह से मुक्त करवाया था। करौली के राजा मदन लाल ने राम सिंह द्वितीय को विद्रोह से मुक्त करवाया था। कालांतर में रॉबर्ट्स ने कोटा को विद्रोह से पूर्णतः मुक्त करवाया। कालांतर में उसके बाद में क्या हुआ, रॉबर्ट्स ने कोटा को विद्रोह से पूर्णतः मुक्त करवाया। जयदयाल जयदयाल व मेहराब खान को मृत्युदंड दिया गया, यानी उसके बाद जयदयाल व मेहराब खान उनको मृत्युदंड दिया गया था, क्योंकि वे कोटा के विद्रोह के ऐसा मान लो जनक ही थे। राम सिंह द्वितीय की दंडित किया गया तथा उसकी तोपों की सलामी घटाकर पंद्रह से ग्यारह कर दी गई। ध्यान रखना, राम सिंह द्वितीय को दंडित करने के करते समय उसके तोपों की जो सलामी थी वो घटाकर पंद्रह से ग्यारह कर दी गई। उसके बाद में टोक में क्या हुआ, तो टोक में क्या हुआ, नवाब था वहाँ का वजूरी वजीरुद्दौला। वजीरुद्दौला क्या था, अंग्रेजों का समर्थक था, लेकिन उसने उसके मामा जो थे मीर आलम खां ने विद्रोहियों का साथ दिया। वहाँ पे एक ताराचंद पटेल था जिसने निम्बाहेड़ा में कर्नल जैक्सन की सेना का सामना किया और कर्नल जैक्सन नीमच के विद्रोहियों का पीछा कर रहा था। ध्यान रखना, ताराचंद पटेल जो नीमच के जो विद्रोही थे उनका पीछा कर रहा था कर्नल जैक्सन। उन्होंने ताराचंद पटेल ने कर्नल जैक्सन का जो सेना थी उसका सामना किया और उनको विद्रोहियों के पीछा करने से रोका। और टोक का विद्रोह था उसमें महिलाओं ने भी भाग लिया था, यानी जो महिलाएँ थी उन्होंने भी अग्रणी भूमिका निभाई। ध्यान रखना टोक के विद्रोह में। धौलपुर में विद्रोह हुआ था, तो धौलपुर में विद्रोह जो विद्रोही था, मेन विद्रोही था, वो था राव रामचंद्र और हीरालाल। उसके बाद राजा भगवंत सिंह ने विद्रोह दबाने के लिए पटियाला से सेना बुलाई। विद्रोह को दबाने के लिए राजा भगवंत सिंह ने विद्रोह विद्रोहियों को दबाने के लिए पटियाला से सेना बुलाई। भरतपुर में क्या हुआ था, तो भरतपुर में भी वही हुआ, गुर्जर व मेव जाति ने विद्रोह कर दिया था और राजा जसवंत सिंह ने पीए मॉरिसन को भरतपुर छोड़ने की सलाह दी।
अलवर। अलवर में क्या हो गया था? राजा बन्ने सिंह ने अंग्रेज़ों का साथ दिया था। ये ध्यान रखना, अलवर का जो राजा था बन्ने सिंह, उसने अंग्रेज़ों का साथ दिया था और दीवान फैजल खान ने विद्रोहियों का साथ दिया। ये भी ध्यान रखना, दीवान था वहाँ का फैजल खान, उसने भी विद्रोहियों का साथ दिया था। जयपुर में क्या हुआ? तो जयपुर की बात करते हैं तो जयपुर में विद्रोही थे सादुल खां, उस्मान खां और विलायत खां। और यहाँ पर क्या होता है, पीए जो ईडन है, ईडन के कहने पर राजा राम सिंह द्वितीय ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। ध्यान रखना, ये जो तीनों थे, तीनों विद्रोही थे, सादुल खां, उस्मान खां और विलायत खां। वहाँ का पीए था ईडन, उसने राम सिंह को बोला कि इनको गिरफ्तार करो, तो पीए के कहने पर रा, राम सिंह ने इनको गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद में क्या होता है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के घटनाक्रम को बताइए। तो हंड्रेड कुशाल सिंह चंपावत, नीमच छावनी, ये यहाँ पे छावनियाँ थी। अंग्रेजों ने बीकानेर के सर, सरदार सिंह को टिब्बी क्षेत्र के इकतालीस गांव दिए। टिब्बी टिब्बी क्षेत्र का है हनुमानगढ़ में, ध्यान रखना। अंग्रेजों ने बीकानेर के सरदार सिंह को टिब्बी हनुमानगढ़ में इकतालीस गांव दिए। और बीकानेर का राजा था जो सरदार सिंह, वो एकमात्र राजा था जिसने अपने रियासत से बाहर जाकर अंग्रेजों की मदद की। हिसार के पास बाड़लो नामक स्थान पर उसने मदद की थी। अब बात करते हैं आगे अमरचंद बांठिया की। नाम तो सुना ही होगा, मूल रूप से बीकानेर के थे और अठारह सौ सत्तावन क्रांति में ग्वालियर में झांसी की रानी की वित्तीय सहायता की थी। अमरचंद बांठिया ने झांसी की रानी की वित्तीय सहायता की, पैसों की मदद की थी और इन्हें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भामाशाह कहा जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भामाशाह कौन है? तो अमरचंद बांठिया। और राजस्थान के प्रथम शहीद थे जिन्हें अठारह सौ सत्तावन क्रांति में फांसी की सजा दी गई थी। यानी प्रथम फांसी की सजा किसको मिली थी? तो वो अमरचंद बांठिया को मिली थी। ये भाई इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अमरचंद बांठिया है, उसको पहली बार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में फांसी की सजा दी गई थी। तात्या टोपे, तात्या टोपे तो दोस्तों बहुत ही फेमस था। उस समय तात्या टोपे दो बार राजस्थान आया था। सबसे पहले भीलवाड़ा के मांडलगढ़ में आया था, ध्यान रखना, भीलवाड़ा के मांडलगढ़ में तात्या टोपे आया था। और टोक के नासिर मोहम्मद खान ने तात्या टोपे का साथ दिया था। टोक का जो नासिर था मोहम्मद खां, उसने तात्या टोपे का साथ दिया था। और कुआड़ा का युद्ध में तात्या टोपे रॉबर्ट से हार गया था। कुआड़ा का युद्ध हुआ था, उसमें रॉबर्ट से तात्या टोपे हार गया था। और झालावाड़ के राजराणा पृथ्वी सिंह ने तात्या टोपे के खिलाफ सेना भेजी। पलायता नामक स्थान पर सेना की गोपाल गोपाल को छोड़कर बाकी सेना ने लड़ने से मना कर दिया था। यानी जो गोपाल था उस उसको छोड़कर बाकी सेना ने उससे तात्या टोपे से लड़ने के लिए मना कर दिया था। और तात्या टोपे ने झालावाड़ पर अधिकार कर लिया और पृथ्वी सिंह को पाँच लाख रुपए देकर पाँच लाख रुपए तात्या टोपे को देने पड़े। ध्यान रखना, पृथ्वी सिंह था उसको पाँच लाख, उसने पाँच लाख रुपए तात्या टोपे को दिए थे।
अब बात करते हैं आगे क्या होता है तात्या टोपे के बारे में। तो तात्या टोपे ने बांसवाड़ा पर भी अधिकार कर लिया, ध्यान रखना। उसके बाद उसने बांसवाड़ा पर भी अधिकार कर लिया और तात्या टोपे ने जैसलमेर को छोड़कर राजस्थान के सभी रियासतों में सहायता के लिए गया था। जैसलमेर के अलावा कोई भी किसी भी रियासत थी तो उसमें तात्या टोपे है वो पहुंच गया था सहायता के लिए। कोठारिया के जोध सिंह तथा सलूम्बर के केसरी सिंह ने तात्या टोपे की सहायता की थी। कोठारिया के जोध सिंह और सलूम्बर के केसरी सिंह ने तात्या टोपे की सहायता की थी। और बीकानेर का जो सरदार सिंह था उसने तात्या टोपे को दस घुड़सवार सैनिकों की सहायता दी थी। अब क्या होता है कि सीकर के जो सामंत है, सीकर के सामंत, उन्होंने तात्या टोपे को शरण देने के लिए आरोप में फांसी दी गई। जो सीकर के सामंत है उनको फांसी की सजा दी गई थी। क्यों दी गई थी? कि उन्होंने तात्या टोपे को शरण दी थी। सीकर में तात्या टोपे की छतरी है, ध्यान रखना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान में क्या क्या प्रभाव हुए थे? तो राजस्थान क्रांति में राजाओं ने अंग्रेजों का साथ दिया, इसलिए क्रांति के बाद उन्हें सम्मानित किया गया तथा इनके साथ सहयोग की नीति अपनाई गई। सामंतों ने क्रांति में विद्रोहियों का साथ दिया था। सामंतों ने क्रांति में विद्रोहियों का साथ दिया था, इसलिए क्रांति के बाद उन्हें प्रभावहीन किया गया। ध्यान रखना, सामंत थे उनको क्रांति के बाद प्रभावहीन कर दिया गया था, यानी उनका किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं था। क्रांति में वैश्य वर्ग, अमीर वर्ग, जो अमीर वर्ग था, ने अंग्रेजों का साथ दिया, इसलिए इसलिए क्या हुआ, क्रांति के बाद उन्हें संरक्षण दिया गया। राजस्थान में यातायात व संचार के साधनों का विकास किया गया और राजा, महाराजा तथा सामंतों के पुत्र पुत्रियों के लिए शिक्षा की अलग व्यवस्था की गई ताकि जनता से उनका संपर्क समाप्त किया जा सके। और अठारह सौ उनसत्तर में वाल्टर द्वारा ये योजना दी गई थी, ध्यान रखना, अठारह सौ उनसत्तर में वाल्टर के द्वारा इस योजना को दिया गया था। छठवां पॉइंट क्या है, तो राजस्थान की जनता थी उसने विद्रोह में शामिल होना शुरू कर दिया तथा इसमें यह सिद्ध हो गया कि राजस्थान की जनता अंग्रेजों की समर्थक नहीं थी, यानी कि जो राजस्थान की जनता है उन्होंने अंग्रेजों की सहायता के बजाय विद्रोहियों की सहायता की थी। सातवां पॉइंट था, मेन पॉइंट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आगामी राष्ट्रीय आंदोलन से प्रेरणा स्रोत का कार्य किया तथा कुशाल सिंह चंपावत हमारे लोकगीत तथा लोक कहानियों का नायक बन गया। कुशाल सिंह चंपावत बहुत ही इम्पोर्टेंट। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो करिएगा ही और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी भी अभ्यर्थी।